पूरे देश में छठ पूजा धूमधाम से मनाया जा रहा है और छठ पूजा को गुलजार बनाने में sharda sinha की अहम भूमिका थी, लेकिन अब वो आवाज़ खामोश हो गई है। लेकिन sharda sinha के गाए हुए गाने सदियों तक गुनगुनाए जाएंगे, गाए जाएंगे। और हमारी मौजूदगी sharda sinha के आवास के बाहर है। और देखिए जिस प्रकार से sharda sinha अब हमारे बीच नहीं है, उनका जो शव इसी गाड़ी के द्वारा ले जाया जाएगा और कहीं ना कहीं जो तैयारी है वो अंतिम मोड़ पे है। तमाम चीज़ें आपको बारीकी से दिखा रहे हैं कि बाहर गाड़ी के आगे फ्रंट पे एक तस्वीर लगाई गई है जिसमें बिहार कोकिला के नाम से भी sharda sinha जानी जाती थी। पद्म भूषण sharda sinha 1 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन में सुपौल ज़िले में इनका जन्म हुआ था। और जिस प्रकार से sharda sinha अब हमारे बीच नहीं है और उनके जाने के बाद पूरा बिहार और पूरा देश जो है वो गम का माहौल है। और तमाम इसी मुक्ति रथ में उनकी जो शव है यहाँ पे रखा जाएगा और उसके बाद ये सब पटना के गुलमी घाट होते, पटना के राजेंद्र नगर होते हुए गुलमी घाट जाएगा और उसके बाद यहाँ से जब, अ, शव जाएगा तो तमाम जो लोग हैं वो दर्शन कर पाएंगे। देखिए सरकारी, अ, जो उनका आवास है वहाँ पे तमाम परिजन जो है वो कल ही से मुलाकात, उनके अंतिम दर्शन, दर्शन करने के लिए लोगों का जन सैलाब उमड़ पड़ा है। आसपास के जो लोग हैं, जो sharda sinha के चाहने वाले लोग थे, वो यहाँ पे आ रहे हैं, उनका आशीर्वाद प्राप्त कर रहे हैं, अंतिम दर्शन ले रहे हैं। और sharda sinha के, अ, संघर्ष की बात कर ली जाए, सफलता के मुकाम तक की बात कर ली जाए तो उन्होंने कई बॉलीवुड में गाना भी गाए और उनके छठ के गाए हुए गीत सदियों तक, अ, याद किए जाएंगे। कल बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar समेत पूर्व केंद्रीय मंत्रियों ने आके उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की थी और यहाँ पे तमाम उनके पीड़ित परिजन से भी मुलाकात भी की थी। कितने बजे का समय है जाने का, कुछ पता है?
वो लमसम आठ बजे का समय है सर।
8 बजे का समय है।
हाँ आठ बजे का समय है।
सब तैयारी हो चुकी है?
वो भी तैयारी हो चुकी है, हो रही है, हो रही है।
तैयारी हो रही है। 8 बजे निकल जाएगा गुलमी घाट तक।
आठ बजे यहाँ से निकले गुलबी घाट के लिए।
सीधे तौर पे ये जो मुक्ति धाम रथ है इस पे sharda sinha का शव रखा जाएगा और उसके बाद तमाम यहाँ पे जब पटना के गुलमी घाट के लिए उनका शव, उनका जो ये धाम रथ निकलेगा तो तमाम लोग दर्शन कर पाएंगे। और sharda sinha की अगर खासियत की बात कर ली जाए तो sharda sinha ने लोक गायिका के रूप में भी पहचान बनाई थी। आज भी उनके गाए हुए छठ के जो गीत हैं वो लगातार गूंजते रहेंगे। और इसी धाम के होते हुए पटना के गुलमी घाट में राजकीय सम्मान के साथ उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। और जिस प्रकार से sharda sinha की तबीयत लगातार खराब थी, दिल्ली के एम्स में उनका इलाज चल रहा था, वेंटिलेटर पे थी और वेंटिलेटर पे रहते हुए उन्होंने एक आखिरी गीत भी गाने का काम किया था। और sharda sinha के आवाज़ में वो खनक और वो जादू था कि लोग उनके आवाज़ को सुनने के लिए आज भी आकर्षित होते थे। लेकिन sharda sinha के जाने से एक युग का अंत हुआ है। उनकी कमी ताउम्र ज़िंदगी भर खलेगी। और भोजपुरी से लेके लोक गायिका के रूप में जो sharda sinha ने जो पहचान बनाई, जो लकीरें खींची, वो सदियों तक उसे मिटाने के लिए अच्छे-अच्छे गायकों को सोचना पड़ेगा। तो तकरीबन आठ बजे sharda sinha का सब इसी धाम से, इसी मुक्ति रथ धाम से यहाँ से गुलमी घाट के लिए निकलेगा और राजकीय सम्मान के साथ उनका अंतिम संस्कार पटना के गुलमी घाट पर किया जाएगा। पटना से darsh news के लिए रोहित कुमार की रिपोर्ट।